बिश्मिल्लार्मर्रहीम अस्सलामुलेकूम आप देख रहे हैं सेफ सिटी टीवी और मैं हूं मुहम्मद इब्रान ताहिर शामिल करेंगे सबसे पहले हेड्लाइन्स सीपर आवलपिंडी की जिरे सदारद पुलिस लाइन्स हेड़कूर्टर में इजलास सिनियर अफसरान की शिर्कत पाकिस्तान सूपर लीग की फूल प्रूफ सिक्यूर्टी और ट्वैफिक रवानी बिला तातुल जारी डखने के अहकामात एस पी सदारद वीएन दावलपिंडी की खुली के चहरी सारीन के मसाइल सुनकर मतलका अफसरान को फौरी दाद रशी के खकामात बीपोर रहीम यरखान की जिले भर के सरकल पुलिस अफसरान के साथ क्राइम मीटिंग पुलिस कारकरदगी का जाहिजा ची कारकरदगी के हामिल एस एचो को शापाश फ्राइज में घफलत बरतने वाले पुलिस अफसरान को शोकास जारी पंजाब हर से गुदश्टा 24 गंटों में पुकार वन फाइफ सेंटर में 6457 एमजनसी कॉल्स मौसूल हुई 4,613 कॉल्स पर बरबरक्त रिस्पॉंट किया गया जबके 44,179 कॉल्स घर जरूरी करार दी गए गुदश्टा 24 गंटों में ट्राफिक कावानिन की खिलावर्जी पर 4,400 ऐलेक्ट्रोनिक चालान जारी किया गए वर्च्वल पर टॉलिंग अफसरान ने कैमनों की मदल से 1134 मश्कूग सरकर्मियों की आबजर्वेशन थी गोजर खान पुलीस इन एक्शन तीन रुक्टी मोर्साइकल चिरने वला गैंग गिरफदार कबजे से 6 मोर्साइकले इंपरामत खबरदार पतंग बाजी खुनी खेल अब कारवाई बच्चों के खिलाफ नहीं बच्चों को पतंग बाजी से ना रोकने पर वालिदैन के खिलाफ होगी फैसलाबाद पुलिस ने अगाही पेगाम जारी कर दिया CPO रावबपिंडी सेद खालिद हमदानी की सरवाही में पुलिस लाइन्स हेड़कौर्टर्स में इजलास SSP Operations, SP Headquarters, SP CIA, Divisional SPs, STU Traffic, DSP Security, DSP Organized Crime समय दीगर अफसरान की शरकर CPO सेद खालिद हमदानी ने इजलास की सरवाही करते हुए कहा कि शेहनों की जानों माल की हिफाज़त अबली जिम्हदारी है जिसके लिए तमाम वसालि बरुविकार लाए जाएं Biden है पाकिसान सूपर लीग मैचज्स का दूरान फूल परुफ सेक्योर्टी इंत्क्षिद नुधारान की बनाया जाएंगे PSL मैचज्स के लिए बेहतरीन सेक्योरटी इंत् económान के लिए हम सबने अपना किरदार अदा करना है सिक्योरिटी इंतिजामात के साथ साथ वैफ़ी की बिला ताथ तुल नवानी को यकीनी बनाया जाएगा ड्योटी पर अलर्ट रहते हुए इर्दगिर्द के महाल और मश्कुक अफराद पर कड़ी नज़दा रखी जाए एस पी सदर वी इंड रावल पिंडी मुहमन नबील खोकर ने पुलिस लाइनस हैड को़ाटर्स में खुली के चहरी का इनकात किया एस पी सदर रावल पिंडी ने शेहनियों की शिकाया सुनकर मुतलका अफसरान को एकमाद जारी किये एस पी का कहना था कि मेरे दर्वाजे हर वक्त अवाम के लिए खुले हैं शेहनियों की खिदमत के लिए बैठे हैं अफसरान को मार करदा रखास्तों पर दिये गए टाइम फ्रेम में कानूनी कारवाई करके रिपोर्ट करने का हुकम दिया अधर डीपोरी जवानमर गोंदल की एस पी इंवेसिगेशन जियालो हक के हमरा जिले भर के सरकल पुलिस अफसरान और एस एचोस से क्राइम मेटिंग मुनाकिद हुई मुकदमात के बरवक्त इंदराज पर मुतादे थानों के सरकल पुलिस को नक्त इनामात और तारिफी सेट्फिकेट देने का ऐलान किया गया रहिमियर खान में मीटिंग में डफ्री स्टाफ समयत डीएस पी लेगल मुहमर रजाक राना भी शरीक हुए मीटिंग में जले भर के सोस की मजमुएं कारकरदगी का तफसील जाएज जालिया गया मुकदमात के बरवक्त इंदराज पर सेट्चोस को नक्त इनाम और तारिफी सेट्फिकेट दिये गए पतंग बाजी कानुन जर्म है खिलावर जी की सुरत में जेल की हवा खाना पड़ेगी फैसलामात पुलिस ने पतंग बाजी की एगाही के लिए वीडियो मैसी जारी कर दिया पतंग बाजी एक महलक एक्टिविटी है जिसके जरीए आप न सिर्फ अपने आपको नुक्सान में डालते हैं बलके आप लोगों को भी नुक्सान में डालते हैं आप किसी की जान ले सकते हैं इसलिए आप से गुजारिश ही है कि इस इनलीगल एक्टिविटी से दूर रहें, अपने आपको महफूज रखें, अपने घरवालों को महफूज रखें और अपने इर्गिर्द के लोगों को महफूज रखें क्योंकि हम इस चीज़ पर नजर रखें हुएं और इस चीज़ पर हमने बहुत स्टिक्ट एक्शन लेना है तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप के इर्गिर्द ऐसी एक्टिविटी होती है, आप पुलीश को इतला दें और हम खुद भी इस पर काम करेंगे नतीज़ इसका ये निकलना चाहिए कि कोई पतंगबाजी की वज़ा से कोई हुमन लाइफ का लॉस नहीं होना चाहिए पैरिंट्स को चाहिए अपने बच्चों को सबसे पहले तो इस चीज़ से रोके उनको एजुकेट करें कि ये जो आप पतंगबाजी करते हैं इसके नतीज़ में किसी बंदे की जान जा सकती है और उन पर ये रिस्पॉंशिबिलिटी मजीद जादा हो जाती है कि अपने बच्चों की सुपरविजन करें और इनकेस वो उनसे कंट्रोल नहीं होते हैं तो पुलीस से राप्तर करें गोदर खान पुलीस जराएं पेशा नासर के खिलाफ सरगरम तिनुकनी बाइक लिफटर गैंग गरफटार चोर शुदाथ 6 मोड साइकले बरामत गोदर खान पुलीस ने कारवे करते हुए बाइक लिफटर गैंग को गरफटार कर लिया है महकमा महौलियात और सेफ सिटी स्मोग रिडार के मताबिक इस वक्त मजबूरी तोर पे लहोर का एर कॉलिटी इंडक्स 160 है शेहर के मुखते फिलाकों की बात करें तो माल रोड एक सो पचानवे पंजाब इनुवर सिटी एक सो अठटर और सेफ सिटी साथॉरिटी में दो सो पंदरा रिकार्ट किया गया बिला शुबा स्मोग मुक्तलिफ हमरास का बाइस बन रही है जिन से बचने के लिए हमें माहरीने सहित की इन इडवाइस पर अमल करना होगा सुबा वाक पर जाने वाले शेहरी स्मोग से बचाओ के लिए अपनी रूटीन में तबदीली लाएं घर से बाहर निकलते वक्त मासक और चश्मे का इस्तमाल यकीनी बनाएं दिल या दुवे के मरीज बुड़े इफराद और बच्चों को स्मोग से बचाओ के लिए ज़ादा एतियात करें रोज मरा रुटीन में ज्यादा से ज़ादा पानी पीएं घर में सफाई के लिए पानी और गीला कपड़ा जरूर इस्तमाल करें और दुड़े को हर गिज आग ना लगाएं ये स्मोग में जाफे की सबसे बड़ी वज़ा है आईए हम सब मिलके अपने महाल को साफ रखें और स्मोग फिलाने वालों की इतला वन फाइफ पर दें साफ महाल महफूज लहौर न्यू स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही पंजाब पुलिस और पंजाब सेफ सिटी जथारिटी से मुतालिक अपड़ेट रहने के लिए आप हमारे सोशल मिडिया पेजिस को फालो कर सकते हैं देखते रहिए सेफ सिटी टी वी